अभी कई लोग यहाँ पे असेसमेंट या तेईस और चौबीस की जब यहाँ पे ITR Filed कर रहे हैं तो उनको इस टाइप का मैसेज दिख रहा है, ITR file is the defective और द incomplete. तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि defective return का नोटिस आपको कब इशू होता है। अगर आपको ईमेल के ऊपर आपको भी ऐसी कोई नोटिफिकेशन मिली है 139 सबसेक्शन 9 के अंदर, तो उसको कैसे रिजॉल्व करना है, कैसे रेक्टिफाई करना है, ये गाइस सारी जानकारी आपको मिलने वाली है इस वीडियो के अंदर। तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर दिखेगा। वीडियो को गाइस शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर आप लोग हेल्प लेना चाहते हैं एक टैक्स एक्सपर्ट के माध्यम से, अपने नोटिस को यहाँ पे रिजॉल्व करना चाहते हैं, कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं, तो उसकी लिंक भी मैंने आप लोगों को सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। तो गाइस पहले हम लोग सिंपली रीजन के बारे में बात करते हैं कि defective itr का नोटिस है बेसिकली आपको कब इशू होता है। तो देखिए इसका एक सिंपल सा कॉमन रीजन ये होता है, जब भी आप जो है, अ, टैक्स एक्सपर्ट की अगर आप मान लीजिए मदद नहीं लेते या अगर आपको ज़्यादा नॉलेज नहीं है टैक्स वगैरह कैसे कैलकुलेट होता है, कैसे रिटर्न वगैरह फाइल होती है, और अगर आप खुद फाइल करने की कोशिश करते हैं तो गाइस अगर कोई भी इनकम अगर आपसे यहाँ पे छूट जाती है, अगर आपने वो इनकम यहाँ पे नहीं डाली हुई है लेकिन उसका जो टीडीएस है अगर आपने क्लेम कर रखा है, तो गाइस उस केस में आपको defective का नोटिस इशू होता है। मान लीजिए जैसे आपने 26 एएस के अंदर कोई इनकम दिख रही थी या एएस के अंदर कोई ऐसी इनकम दिख रही है, वो आपने बेसिकली अपनी ITR के अंदर शो नहीं की है, उसको आपने स्किप कर दिया है, तो उस केस में आपको defective का नोटिस इशू हो सकता है। इसके अलावा गाइस यहाँ पे लेट सपोज अगर आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह मेंटेन करनी थी, आपने मेंटेन नहीं की, उसके बिना ही आपने balance sheet P and L account के बिना ही आपने ITR Filed कर दी, उस केस में भी आपको इस टाइप के नोटिस देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी टैक्स लाइबिलिटी की, अ, टैक्स ऑडिट की अगर एप्लीकेबिलिटी थी, आपने टैक्स ऑडिट नहीं करवाई है और स्टिल अगर आपने रिटर्न यहाँ पे फाइल कर दी, तो उस केस में भी इसी टाइप के नोटिस आपको देखने को मिल सकते हैं। तो गाइस ऐसे कई सारे यहाँ पे रीजन हो सकते हैं जिसकी वजह से आपको ये defective return का नोटिस मिल सकता है। अब गाइस इस नोटिस का यहाँ पे रीजन क्या होगा, उसका रीजन वैसे तो आपको ईमेल के ऊपर ही मिल जाता है, लेकिन अगर आपको जानना है तो आपको अपने पोर्टल के अंदर लॉगिन करना पड़ेगा। आपको सिंपली जाना पड़ेगा पेंडिंग एक्शन के अंदर, यहाँ पे आपको मिलेगा ई प्रोसीडिंग का ऑप्शन। तो गाइस इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी नोटिस होगा वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा। आप देख सकते हैं defective notice दिया हुआ है, आपको सिंपली व्यू नोटिस के ऊपर क्लिक करना है। अब गाइस सिंपली यहाँ पे आपका कम्युनिकेशन डेट होता है, रेस्पॉन्ड ड्यू डेट होता है। तो गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा इस, अ, जो नोटिस होता है उसको आपको with in the 15 days basically यहाँ पे रिस्पॉन्स करना पड़ता है। अगर 15 डेज तक अगर आप रिस्पॉन्स नहीं करोगे तो ये जो ऑप्शन आपको सबमिट रिस्पॉन्स का दिख रहा है वो डिसेबल हो जाएगा और अल्टीमेटली आपकी जो ITR है वो इनवैलिड हो जाती है। तो गाइस यहाँ पे आपको सिंपली सबमिट रिस्पॉन्स के ऊपर क्लिक करना है। तो गाइस देख सकते हैं आपकी स्क्रीन के सामने इस टाइप की इन्फॉर्मेशन आ जाती है। तो यहाँ पे आपको डाउनलोड डिफेक्टिव return का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अभी राइट now ये डिसेबल ऑप्शन है। प्लस इसका रीजन क्या है, तो यहाँ पे एरर कोड्स यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि आपकी 26 एएस के अंदर जो इनकम थी वो आपने यहाँ पे इंसर्ट नहीं की हुई है, उसके साथ में आपने जो ITR Filed की है या आपकी एएस के अंदर जो, अ, इनकम दिख रही है वो आपने जो ITR Filed की है उसके अंदर उससे, अ, मैच नहीं हो रही है, इसी की वजह से आपको ये जो, अ, नोटिस वगैरह वो बेसिकली यहाँ पे इश्यू हो रखा है। पर्टिकुलरली गाइस अगर इसमें आईटीआर की बात करूँ तो इसके अंदर सैलरी के अलावा भी काफी सारे ट्रांजेक्शन थे जिसके ऊपर टीडीएस वगैरह भी कटा हुआ था और यहाँ पे म्यूचुअल फंड्स वगैरह के भी ट्रांजेक्शन थे, इक्विटी के भी थे, जो आईटीआर यहाँ पे जो है उसके अंदर नहीं दिखाए गए थे, आईटीआर वन फाइल की गई थी। तो गाइस आपका भी अगर ऐसा केस है, अगर आपको लगता है कि ऐसी कोई इनकम आपसे छूट गई है और आपने उसको नहीं दिखाया है, तो उस केस में आपको भी ये जो आपको नोटिस रिसीव हुआ है उसके अगेंस्ट में आपको रिस्पॉन्स सबमिट करना पड़ेगा। देखिए गाइस यहाँ पे रिस्पॉन्स जो सबमिट करना है उसमें आपको दो चीजें मिलेगी, एक मिलेगा आपको एग्री का, एक मिलेगा आपको डिसएग्री का ऑप्शन। तो देखिए अगर आपको लगता है कि डिपार्टमेंट ने नहीं ऐसे ही इशू कर दिया नोटिस, मैंने तो एकदम अपनी तरफ से एकदम सही सही वगैरह फाइल कर रखी है, तो उस केस में आपको यहाँ पे डिसएग्री पे ऑप्शन पे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे सिंपली आपको उसका रीजन जो है डालना पड़ेगा कि इस डिफेक्ट, इस, इस जो डिफेक्ट आपको यहाँ पे दिया गया है उससे आप क्यों डिसएग्री होते हैं। लेकिन गाइस मैं आपको फ्रैंकली बताऊं तो 95% केस के अंदर डिपार्टमेंट एकदम करेक्ट होता है। अगर आपको उसका नोटिस मिला है तो ज़रूर कोई ना कोई रीजन की वजह से मिला होगा। तो हमेशा आपको एक टैक्स एक्सपर्ट की यहाँ पे ज़रूर सलाह लेनी चाहिए फाइल करने से पहले। तो गाइस यहाँ पे अगर आपको मान लीजिए डिफेक्ट एग्री लगता है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका select mode of the response हो गया। तो गाइस यहाँ पे कोई भी ऑनलाइन यूटिलिटी का बेसिकली ऑप्शन नहीं दिया गया है, आपको ऑफलाइन यूटिलिटी को यहाँ पे जो है यूज में लेना पड़ेगा। तो इसके ऊपर आपको सेलेक्ट करना है। तो गाइस यहाँ पे आपको वापस जो एक फ्रेश आईटीआर सेलेक्ट करनी पड़ेगी और उसकी एक्सएमएल जो फाइल होती है, जो जेएसएन फाइल होती है, वो यहाँ पे आपको अपलोड करानी पड़ेगी। अब गाइस जरूरी ये नहीं है कि अगर आपने आईटीआर वन फाइल की थी उसके ऊपर defective का नोटिस आया है, अब आपके ऊपर आईटीआर टू एप्लीकेबल है तो आप आईटीआर टू भी यहाँ पे अपलोड करा सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको आईटीआर वन ही करानी है। अब गाइस बात करते हैं कि ये ऑफलाइन यूटिलिटी मेरे को कहाँ से मिलेगी, तो ये आपको डाउनलोड वाले सेक्शन से मिल जाएगी। तो यहाँ पे यूटिलिटी का ऑप्शन दिया हुआ है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस जैसे आप अनजिप करते हैं तो बेसिकली आपको नॉर्मल, जैसे हम लोग नॉर्मल आईटीआर फाइल करते हैं वैसे आपको फाइल करनी है। बस हल्का सा यहाँ पे चेंज यह आएगा, जो फाइलिंग सेक्शन होता है बेसिकली यहाँ पे गाइस आपको file in response notice under section choose करना है। नॉर्मली क्या होता है, आप यहाँ पे जो है 139 सबसेक्शन 1 यहाँ पे सेलेक्ट करके रखते हैं, उसकी जगह आपको response to notice under section choose करना है। और यहाँ पे गाइस सिंपली आपको जो भी आपने यहाँ पे ओरिजिनल रिटर्न यहाँ पे फाइल की थी, मतलब आपकी जिसके ऊपर defective notice आया उसका आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर डालना पड़ेगा, आपको ओरिजिनल रिटर्न की यहाँ पे डेट डालनी है। साथ में गाइस यहाँ पे आपको डीआईएन नंबर डालना पड़ेगा, जो भी आपको नोटिस इश्यू हुआ है। ये डीआईएन नंबर आपको कहाँ से मिलेगा गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर सिंपली तरीके से मिल जाता है, तो यही नंबर यहाँ पे आपको डालना है और ये नोटिस आपको कब रिसीव हुआ उसकी डेट डालनी है। बाकी गाइस कोई भी यहाँ पे चेंजेस वगैरह कुछ भी नहीं होगा। फिर गाइस जैसे आपने रिटर्न यहाँ पे फाइल की थी वैसे यहाँ पे आपको प्रॉपर तरीके से रिटर्न वगैरह जो है फाइल करनी है, प्रॉपर यहाँ पे फॉर्म्स वगैरह सेलेक्ट करने हैं, प्रॉपर अपनी सारी इनकम जो है यहाँ पे डिक्लेयर करनी है और जो भी आपका टैक्स लाइबिलिटी है वो आपको पे वगैरह करना है। अगर रिफंड बनता है तो वो आपको डिक्लेयर करना है। इसका गाइस एक और तरीका है, अगर यूटिलिटी के थ्रू आप जनरेट नहीं करना चाहते तो यहाँ पे आपको सारे आईटीआर फॉर्म्स वगैरह दिए होते हैं, तो यहाँ पे आप गाइस सिंपली जो है यूटिलिटी एक्सेल बिल्स को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस इस यूटिलिटी के अंदर भी क्या होता है, आपको सारी डिटेल्स यहाँ पे डालनी पड़ती है और यहाँ पे भी आपको सेम ऑप्शन मिलेगा फाइल अंडर सेक्शन का। तो यहाँ पे भी आपको नोटिस अंडर सेक्शन के ऊपर बटन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं आप यहाँ पे ड्रॉप डाउन आपका खुल जाएगा और जो 139 सबसेक्शन 9 दिया हुआ है उसके ऊपर आपको सिंपली सेलेक्ट करना है। और उसके बाद में अगेन गाइस यहाँ पे आपको ओरिजिनल रिटर्न की रिसिप्ट नंबर डालनी है, डेट डालनी है और जो आपको नोटिस मिला है उसका डीआईएन नंबर डालना है, उसका आपको डेट डालना है। तो इस तरह से आप एक्सेल बेस पे भी यहाँ पे जो अपना पूरा जो जनरेट जो है जेएसएन यहाँ पे करवा सकते हैं। पूरी यहाँ पे जैसे नॉर्मल रिटर्न फाइल होती है वैसे एक्सेल बेस यहाँ पे आप फाइल कर सकते हैं। फिर गाइस जैसे यहाँ पे आपकी जेएसएन जनरेट हो जाती है, अब आपको कुछ नहीं करना, यहाँ पे आपको फॉर्म सेलेक्ट करना है और आपकी जो भी जेएसएन फाइल होगी उसको आपको सिंपली अटैच करवाना है और इस रिस्पॉन्स का जो नोटिस है उसका बेसिकली आपको सबमिट वगैरह करना पड़ेगा। तो गाइस इस तरह से स्टेप बाय स्टेप सिंपली आप अपनी जेएसएन को जनरेट करा के इस नोटिस का यहाँ पे सिंपली तरीके से रिस्पॉन्स वगैरह सबमिट कर सकते हैं। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और गाइस अगर आपको कंसल्टेंसी लेनी है या इस नोटिस का रिप्लाई वगैरह कराना है तो उसकी लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे रखी है। Thank you guys, thank you very much.